कि a parcel of books has been received तो देखें यहाँ पर अगर हम बात करते है इसके साथ हम क्या यूज करेंगे हैं स्यॹंग्लर सभ्जेक्ट के साथ समय सब्सक्राइग्jar यहाँ पर सब्ज़ेक्ट करूं के होगा है फिंख्जीज काइसे सब्चेक्ट है तो सकिलम सब्जेक्ट है przedstaw चाहतों यहां पर तो सब्जेक्ट है इसलिए सिंगर वह हो गया है लेकिन यहां पर दो कैसे मैं सिखाँगा जब की जैसे कि a number of ठीक है a number of अगर रहा है है न संतित ए नंबर ऑपन है तो a number से क्या पता चलता है यह indefinite कोई quantity या number होता है ठीक है और इसके बाद जो आपका जो subject होगा है में इसके बाद के बार जो भी noun होगा ठीक है उसके according ही अपका यहाँ पर क्या होगा word कि define होगा मिंस्कि वह work क्या होगा singular हो यह plural होगा है ठीक है हाला कि अगर ए नंबर of के बाद हम करें तो नूंब हमेशा क्या होता है यहाँ पे प्लूरल होता है ठीक इसी तरह अगर बात करें तो अब क्या करते हैं दरन्सेबाद तो होता है वर्फ क्या होता है सिंवडर होता है ठीक है यह चीज़ आप notice कर लेज़ेगा a number of के बाद और the number of के बाद मैंने क्या बता है कि जो noun होंगे वो क्या होंगे उसके according ही वर्फ define होंगे the number of के बाद जोंगे वर्फ हमेशा similar होंगे है ना चुलिए a number of और the number of में हमेशा एक question आता है यह number of जैसे आप देखेंगे आप सीज़े वर्फ को क्या करेंगे plural करेंगे जहां दर नम्र आफ के बाद देखेंगा वर्फ को क्या करेंगे हाला कि कुछ sentence ऐसे होंगे जो कि आपको यहां पता चल रहा है जैसे कि यह sentence में दोनों रूल पे डिपेंड नहीं थे बलकि यह अपने आप में एक सब्जेक्ट जो था होता है वर्फ क्या होता है हमें से प्लोरल होता है है ना लेकिन अगर इसके पहले इसके पहले एप एर आफ लग जाए ना एप एर आफ लग जाए तब condition change हो जाता है वर्ब क्या होगा वो similar हो जाएगा है ना ध्यार रखेगा तो मैंने आप दो रूल आपको सिखा ए नमबर आफ अद्धा नमबर आफ के बाद में बताएं कि यह नमबर आफ जो होते हैं ठीक है वो हम similar बनाएंगी और subject कई पर sentence में पता नहीं चलेगा कि वो दोनों में से कौन रूल पर बेस्ट है तो आपको खुछ से पता करना पड़ाएं यह parcel of books पार्सल की बात हो रही है इसलिए आप हमने हैस का यूज किया ठीक है अब आते आइविस जैसे आइविस दिखे इससे पता मश्ल जगा कि यह क्या है यह क्या है आपका को कोर्भ कलपना है जिसकी बुरती वो 22 में संबहव नहीं है ठीक है जब ऐसे चीज में एक के साथिस और अपको आपके आईविस के अलावा और भी होते हैं तोसी संटेंस में आपको कहीं भी दिखे टिक है ऐसी दिखे अजिए अजबिगे कहां होता है और उसमें आप सब्सक्राइब लगाएंगे अब आते स्वीट स्वीट डाश्द यूज़र ऑफ एडवर्ट सीटी तो क्या है यहाँ पे एड्जेक्टीव है तो हम प्लॉरल फॉर्मेंट में लिखेंगे वर्प को प्लॉरल फॉर्मेंट में लिखेंगे वर्प को प्लॉरल बनाते हैं चली फिर है कि वट I say and do be aasy to understand फिर दियाना और कि AND से अगर दो सब्चेक्ट कनेक्ठ हो ठीक है AND से अगर दो सब्चेक्ट कनेक्ठ हो तब हम क्या करते हैं सब हम करते हैं हमार का यूज करते हैं मैं इसकी ब्लोर वर्प का यूज करते हैं यहां म्मलों हरा फिर सब्सक्राइब इस में क्मीज़े पोलिक्स हो गया सवेंज़ेंगे की तृइसब्स क्या करेंगे छिस इस वन फान। हाउसेज विच में बैंन दिस टाउं जहें की ठेशंपर रिए ना डीलेटिब का रङप प्रणॉमें और ट्रियकिता पर्णौन से पहले जो subject होंगे जो पहले नाउन या नाउन होंगे उनके according या वर्ब फिल होगा this is a one of the finest houses यह क्या है plural है है ना तो plural के लिए हम क्या यूज करते हैं है ना houses which have been built in this house in this town है ना चुले नेस्ट कोशन पर आते हैं of the four business everyone does skip everyone रहे ठीक एवरीवन जैसे दिखें उसके साथ हम क्या करते हैं singular verb करते हैं everyone has होगा ठीक everyone हो each हो every हो ठीक है तो ऐसे जब भी वर्ड आपको देखें इसके साथ जो होता है वर्ड क्या होता है हमें साथ plural होता है चले तो यहां पर नोट कर लिए एवरीवन हो गया यह निवन हो गया आइधर नाइधर वन समवन नोबडी समबडी कुछ भी रहे उसके साथ हमें सब्सक्राइब करते हैं ठीक है अब आते नेस्ट कोशन वाइल अब उनाईं वर्टर जाइए नाउन जोरे हुए हैनसे जब दो नाउन झूरे होंगे तो अरो अलॉль हो बन जाता है उसके साथ का यूज होता है लेकिन अगर दोनों से एक का पता चले एक ही चीज का पता चले तो singular का होता है लेकिन यहां पर एंट से जब दो नाउन जुट है दो दोनों अलग-अलग चीज़े बता रहे है इसके साथ हम क्या करेंगे दो के लिए हम क्या करते हैं प्लोरल के लिए हमें दू का यूज करना पड़ेगा ठीक है दू वालन वाड़ दू नॉट मिक्स ठीक है चले लेस्ट एवरी मान वोमें और चाल्ड डास गिवन फूड मैंने बताया था कि एवरी चाहे वो यहां पर म करेंगे चलेर क्या है राँ राइदर दैन अदर्स डैस यहां पर यहां पर आपका सिंग्लर वाव ऑगिंव तो इहां यहां पर ऑपका इस करेंगे राम के इ Simone Anth परन लेंगे हैं जो यहां तो वर्ब क्या होगा से पोजीशन के पहले जो सब्सक्राइब होता है नाँ मोटन हो उसके प्लौर्ड पर्णाउन हो उसके प्लौर्ड के साथ प्लौरियर्व करेंगे हम यहां पर हैं रखीगा ठीक है। next क्या है either C or I त्यां हुक्ते अगर रोले either or के साथ अगर sentence जोड़ा हो तो verb किसके according हो either according हो or' forecasting होगा तो आपका यह होगा यह आपका और के according होगा किसके according हो और के ओर के जो窝ज़िक जो subject होंगे उसके according ही है आप होगा verb कि पुबि» के साथ कि उसका प्यूसर को और यह कका नज यहां के साथ है तो पंदिक के साथ चुरुद करते हैं? प्लिस हो गया ठीक है तो ऐसे कुछ वर्ड जो हमें साथ यह प्लोरल में होते हैं अगर है तो इनके साथ प्लोरल वर्प करते हैं इसकी आर का यहां पर यूज करेंगी क्लिए चलिए अब आते हैं नेस्ट को सन पर दर्न नॉट्रिस डगार विद ओल इस फॉलवर्ड देखि यहीं ऎंगे के साथ कानेक्ट है ना जब त्याहर weg को नेक्ट हो तो अब बताई किसके कोन को मुगा अब जो होगा इसके पहले जो सब्येक्ट होगा इसके कोर्डिगियंग होगा सब्सक्राइब कर सकते हैं नोट कर लिजेगा कि अगर विद के लोग वी दोधा तब भी हम वही करते हैं उसके पहले वाली सब्डेट का एक्वार्डिंग ही हम वर्प का यूज़ करते हैं अब आते हैं बहुत वारे से सब्सक्राइब पूछा गया है मेनी ए के बाद या पैंके के एक्जाम में पूछा गया सा नोडर मेनी ए मैंडास वाकिंग तो मेनी जैसे दिखे ठीक है मेनी ए दिखे मेनी ए दिखे या फिर अगर मेनी एंड दिखे ठीक है इसके बाद जो भी होगा नाउन हो या वह वह हमे होगा ठीक है वहाज होगा चले नेस्ट टू मीटर्स अब आते हैं बात करते हैं तो देखे रिच्टे डूर दोडिनर कि यहां पर हमेशा यहां पर स्टीम लब का एति होगा ऑब एसा क्यूं तो ध्यां रखेगा अगर वाक का जो subject है ऐसे नौन है जिससे निष्चित दूरी निष्चित क्या है? एक निष्चित निष्चितुरी हो रकम हो वजन हो तो एसे में क्या हो कि प्लोडल रहने पर भी ये दिखने अगर ये प्लोडल रहने पर भी और यह subject plural है फिर वहीं क्या होगा यहां मैंने भी बता है कि यॉइश होता है युइज art के साथ जब हाओ किसके Millennium होता है यह और के बाद जो मैंसके चलिए नेश्ट आते नाइदर ओफ दा सिस्टर्स मैंने अभी बता है कि नाइदर रह संटेंस का अगर सब्जेक्ट नाइदर हो ठीक है नाइदर हो इच हो एवरी हो है ना ऐसे बहुत सारे हैं जैसे कि और भी है नोट कर सकते हैं आइदर इनीवन नोवन समवन ठीक है तो उ क्या होगा हमिसा स्यम्हलर होगा मिसकी वस होगा ठीक है चलिएलसे मीन सबसेंज दस्टस नेश्ट रहे हैं अगर isगयर आफिय चीरिकट के बारे मेंân बात करें तो यह क्या होगए दोसे एक छिचिज का बात हो रहा है इसलिए यहां पर singular verb का यूज़ करेंगे अगर दस सम के साथ अगर एंड के बाद दस सबस्टेंस भी एड होता है तो देखिए दस और दोनों जगा आ गया एंड के बाद भी और एंड से पहले भी दो अलग-अलग चीज़े बता रहे हैं ठीक है तो जब दो जो सांलों चीपयाएँ अशनलिया में अब बता है जो बजाया इस से कनकेड हो जा टुगेदरविस से कनेक्ट हो है ना विद भूण टो अभिन रज्थे तो एसे जो हूँत में यहां पर सिसके काड़्िंग रखेंगे कि ऐसे में वर्ब जो रखेंगे उसके एकॉर्डिंग रखेंगे मैं इसकी पहले वाले सब्जेक्ट के निवह साथ मैं पैरेंट्स के साथ वर्व होगा ठीकर क्योंकि यह प्लोरल है तो इसी के अकॉर्डिंग यह प्लोरल होगा सब्सक्राइब के साथ जो वब वब उनके पहले वाली सब्जेक्ट के कॉर्डिंग होगा वो अगर वो प्लॉरल है तो प्लॉरल वब सिंग्लर तो सिंग्लर वब ठीक है चलिए नेस्ट क्या है not only he but also his servant blamed for the accident अब देखें not only और but also not only your Come to sendates the किसकर अन्म영 उता है तो बट ऑन सो के बाद वाले जो अच्व्जेक्ट होता है उसके कर्णि मोता है तो 있을 deception क्या हैरे पें ज?, अब सिंग्लर सब्जेक्ट के लिए कि लिए हम क्या करेंगे ? सुम्लर वब करेंगे ?ael o नमबर ऑफ मैंने अभी सिखा तो देखे तो आप क्या करें दना मों दनावर और आफ के साथ वब जोगा वह सिंगलर हो जाएगा है ना यहां पर यहां पर यहां फिला gloss लगाते हैं एंच है और यहां पर आ फिर फे q202 इंडेफिनिट डेफिनिट क्वान्टिटी का पता चल रहा है इंडेफिनिट नंबर का पता चल रहा है या क्वान्टिटी का पता चल रहा है ऐसे में जो वह होते हैं किसके कॉर्णिंग होते हैं वह होते हैं इसके बाद आने वाले सब्देट का इनुशार होते हैं और सिफ लाफ भी ओसके लाट ओफ होता है और लुक इसने लाफ भी ओको हम क्या उसके प्लोड़ वų उसकतें न थित यां क्या आए अब करते हैं-त 40 सबस्च करते हैं-त देखर अल्एंस से पता चले हैं यह तो सिंग्डर है और सिंग्लर के लिए हम singular subject का use, singular verb का use करते हैं, जिसके यहाँ पर has होगा, ठीक है, ऐसे और भी हैं, जैसे कि parliament के बाद अगर बाते government हो गया, jury हो गया, committee हो गया, ऐसे कुछ word जो है, जैसे board हो गया, staff हो गया, ठीक है, ऐसे जो वर्डे न, इनके साथ आप singular verb का use कर सकते हैं, या प्लूर दोर में भी करते हैं, वो sentence के आपके formation के according होगा, अब यहाँ फिस sentence के, अगर formation की बात करते हो, तो इर से पता चलता था, यह singular है, इसके singular verb का है, मैंने यहाँ पर किया, clear, चले, आते 26 में, none of us dash money, none of, ठीक है, जहाँ पर यहाँ पर none की बात हो रही, none of, तो अभी मैंने बताया था, यह क्या है, indefinite, अभी मैंने बताया था, indefinite quantity, यह number हो, तो इसके बाद जो होता है, आने वाला subject होता है, उसके according verb होगा, अससे क्या पता चार रहा है, यह plural है, तो plural के लिए हम क्या करेंगे, plural के लिए हाँ पर हम use करेंगे, have का, ठीक है, have money, चले, let's say the philosopher and scholar, देखिए the philosopher and scholar, and से दो subject जूरा हुए, एक के पहलो तो the है, लेकिन दूसरा का पहलो द नहीं है, तो यह दोनों अपने आप एक ही व्यक्ति के बारे में बात कर रहा है, कि वो ही व्यक्ति है, जो philosopher भी था, और scholar भी था, तो इसके लिए subject क्या होगा, similar, sorry, verb क्या होगा, similar verb होगा, मिसके is dead होगा, ठीक है, चले, bread and butter, जैसे मैंने बताए, bread and butter से पता चले, and से दो subject जूरे हैं, और दोनों से एक ही चीज़का पता चलते हैं, तो हम subject verb क्या करते हैं, similar का use करते, is होगा, ठीक है, चले, next का he, he, he does not, he does not go there, तो he के साथ क्या होगा, यहां, there होगा, यहां, there होगा, ठीक है, यह बहुत अच्छा important question ध्यान रखेगा, अगर आप इसको, ठीक है, अगर आप, यहां पे अगर, जो है, model verb के तरह use करते हैं, ठीक है, अगर आप, dare को, या need को, dare को, आप क्या करते हैं, model verb, model verb के तरह अगर use करते हैं, तो क्या होगा, third person similar number के साथ, भी, क्या होगा, आप यहां पे, dare से नहीं लगाएंगे, बलकि क्या कर लगाएंगे, dare लगाएंगे, dare not, he, dare not, go there, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, आप, dare में नहीं लगाएंगे, ध्यां रखेगा, अगर आप, dare या need का use, कैसे करते हैं, principle verb की तरह करते हैं, जैसे go हो गया, each हो गया, तब आप उसमें, yes या yes लगा सकते हैं, ठीक है, वड़ना, अगर आप इसको क्या करें, model verb के तरह use कर रहे हैं, तो आप इसके साथ, yes नहीं लगा, means there होगा, clear, चलिए, next, neither of the stories, that's interesting, मैंने sentence के पहले में बताएं कि sentence अगर start हो, neither से, either से, each से, everything, तो verb क्या होगा, हमें से similar होगा, ठीक है, चलिए, next क्या है, और से connect है, और से क्या connect है, दो subject connect है, तो verb किसके according होगा, तो और के नजदिक वाले जो होते हैं, subject, उस यहज़ोता है, चलिए, next क्या है, more than one, more than one के बाद, वब हमेशा, क्या होगा, similar होगा, note कि जा, more than one के बाद, वब जो होगा, हमेशा क्या होगा, वब हमेशा similar होगा, चलिए, my friend as well as myself, as well as, मैंने बता थो, as well as, connect हो, तो वब किसके according होगा, my friend is according होगा, my friend के हाँ पर又ist constitu LIAR है all furniture furniture क्या है यह हमेशा similar में होते है ठीक है और भी होते है ऐसा नहीं news भी होता है furniture हो गया news हो गया scenery हो गया luggage हो गया बहुत वारी इस तरके question है luggage हो गया knowledge हो गया information हो गया music हो गया money हो गया ठीक ऐसे जितने भी word मैंने बता है सभी क्या है हमेशा similar होते है और उनके साथ क्या होते है similar verb का use होता है means use होगा clear चलिए next a number of मैंने भी बता है a number of जैसे देखे verb का verb का form क्या होगा plural होगा singular होगा plural ठीक है a number of के साथ हमेशा plural लगाते है और मैंने भी बता है a number of के indefinite number या quantity बताते हैं और उसके बाद जो noun होते हैं उससे के according होते हैं तो ऐसे भी आप शिक कर सकते हैं कि बहा इसके plural के लिए हम R के उसकरते हैं ठीक है half of the mango मैंने बता है half of हो गया a number of हो गया है ना three fourth हो गया three fourth off हो गया ठीक है तो ऐसे जितने भी indefinite number of quantity इनके बाद वाले noun के नू सारी verb होते हैं तो half of के बाद जब the mango देखते हैं similar है तो singular के लिए हम क्या use करेंगे similar verb का use करेंगे है ना is का use करेंगे चलिए you are the person who does help me who क्या relative यहाँ पर क्या है pronoun है relative pronoun के बाद जो the person है यह similar है तो singular के लिए हम similar verb का use करेंगे helps की बाद करेंगे ठीक है चलिए next क्या है neither the moon nor the stars देखे neither or nor की बाद होई neither nor से connect हो तो किसके according होता है verb तो nor के बाद जो subject का था यहाँ पर हम यूज करेंगे work का use करेंगे ठीक है यहाँ पर क्या use करेंगे work का use करेंगे शलिए next day the house with all its belonging मैंने फिर बताया था with या together with के साथ connect हो तो verb किसके according होता है इसके पहले वाले subject के निसार होता है with या with with के साथ मैंने क्या बताया था with होता है together with होता है ऐसे भी मैं बताया था with हो गया together with हो गया और क्या मैंने बताया था as well as हो गया along with हो गया in addition to हो गया like हो गया unlike हो गया but हो गया तो जब भी connect हो दो subject तो किसके according होगा इसके पहले वाले subject के लिए उसार होगा the house के साथ was का होगा ठीक है चली नेस्ट है क्या he ordered as if जैसे as if दिख जाए ठीक है यह क्या है या if दिख जाए या as thou दिख जाए ठीक है तो हम सीधे क्या करेंगे वर्ब हमेसा pluralist करेंगे क्योंकि कोरी कल्पना की बात हो रही है ठीक है अब विलाशा की बात होई है चली देखिए 41 में क्या होगा इसमें singular होगा कि plural होगा तो मैंने क्या बता है the plus subject sorry the plus adjective रहे तो यह क्या adjective है तो इसके साथ जो वर्ब होगा plural होगा ठीक है वर्ब क्या होगा plural होगा note का लिज़गा important है चली देखिए the part of this work that's still finished अभी मैंने बता है the part of the parts of ठीक है चाहे कहारी मों होंता है यहां पर होगा यहां बाइच हो आथ इसके कोह।कह। इस वर्ब्हर्इस होगा ठीक है में से क्कृतिक ही आइच मर defence और है यहां यहां पर होगा है चाह्ट हो फक्रकर क्वावता ही है इसके शक्रूर का हैं perfect यहां पर क्या हो जाएगा है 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 यृ जो जाएगा ठीक है हागी है यृ इश पर देखने से लगेगी सब्सक्राइब लगांगे गलत बात subject का पहला subject के sentence का first subject जो होता है sentence का पहला subject होता है उसके according होता है ठीक है जा रखेगा चले next का more shoulders than one more भी हो गया यहाँ पर क्या हो गया more के चाहए plural noun हो गया note के लिए जब बहुत important more हो गया plural noun हो गया plus than one हो गया तो इस के बाद हम क्या करेंगे इसके सथ वाव हमेशा plural के उसके रहेंगे यहाँ पर वाव होगा ठीक है plural होगा चले nothing but trees nothing but के साथ यहां रखेगा nothing but के साथ के साथ with noun singular हो ठीक है नउन जो होगा singular हो या plural हो noun कुछ भी हो वर्ब क्या होगा हमेशा वर्ब हमेशा जो होगा सिंग्लर होगा ठीक है वह जो गा चलिए 48 में आते हैं तो यहाँ पर क्या है फिर से मैं बताए आप एक प्रोनोन के पहले जो बोक से वह है प्लोरल और प्लोरल के लिए हम क्या करते हैं Plural Verb का यूज करते हैं तो Books Have Been Written ठीक है Books Have Been Written चली हो लेश्ट गैइड और ओनलीक्ड वार्जोगा गर्याइड यहां पे जो होगा 49 में वह होगा आप का यहां पर वसट ठट्टी कैं कि इहां पर फिट्टी की place को निएग inadдиए कहलें न सिमिय्ड़ बंऒ का है यहां है चली कि नेस्ट है कि यहां पर दालाइट और यह दिज लेंग नास बैइड तो देखे दीज लैंग नहीं आफ के पहले करेंगे आप से कंगेंसें जो सुरी प्री पूजिशन और उसके पहले वाले देखी सब्जेक्ट जो है यहां पर क्या है दलाइट क्या है इस सिंगलर है तो सिंगलर हैं सिंगलर वह आपका यूज़ करेंगे इसका यूज़ करेंगे